Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों से सिक्स इंडोर प्लांट के बारे में बात करने वाली हूँ, जो बिगिनर के लिए है। अगर आप अपने घर पे इंडोर प्लांट लगाने की सोच रहे हो और ये सोच नहीं पा रहे हो कौन सा प्लांट लगाए, तो ये वीडियो आपके लिए ही है। मैं आज आप लोगों से सिक्स इंडोर प्लांट के बारे में बात करने वाली हूँ, उसका केयर के बारे में ही बात करने वाली हूँ। वो सब प्लांट है snake plant, money plant, jade plant, rubber plant, triangle heart plant और Spider Plants. ये सब प्लांट के बारे में आज आप लोगों से डिटेल्स में बात करने वाली हूँ, केयर के बारे में भी बात करने वाली हूँ, कितना वाटरिंग की ज़रूरत होता है, कितने सनलाइट की ज़रूरत होती है, Soil को किस तरह तैयार किया जाता है, ये सब आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और कितना फर्टिलाइज की ज़रूरत होता है सब। तो शुरू करते हैं। पहले आता है Snake Plant. Snake Plant एक ऐसा प्लांट है जिसे आप आपके घर पे रखोगे तो बहुत ही कम मेंटेनेंस पे आप इसे ग्रो कर सकते हो। इसका वाटरिंग जब Soil पूरी तरह से ड्राई हो जाए तब अभी इसे वाटरिंग कीजिएगा। इस सब प्लांट को ब्राइट लाइट बहुत ज़्यादा पसंद है, आप इनडायरेक्ट सनलाइट पे इसे रख सकते हो, बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है। इसका Soil वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए। ये मेरे पास ये कुछ वैरायटीज़ का Snake Plant है, इसको सेंसोवेरिया भी कहा जाता है। उसके बाद आता है Money Plant. Money Plant एक नॉर्मल house plant है जो हर किसी घर के में रहता है। Money Plant का जो Water Requirement है उसको वाटरिंग के लिए Soil को 50% ड्राई होनी चाहिए। इस सब प्लांट को ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा पसंद है और जब आप इसे वाटरिंग करोगे तो Soil को चेक करके वाटरिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इनडायरेक्ट सनलाइट पे इस प्लांट को रख सकते हो, यह बहुत अच्छा ग्रो करता है। Soil इसके वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए। इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं पसंद है। आप अगर अंडर वाटरिंग करोगे तब भी ठीक रहेगा, पर ओवर वाटरिंग इस प्लांट के लिए बहुत ख़राब है। Money Plant को आप इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हो। किस तरह आप कटिंग से ग्रो कर सकते हो वो मैंने अपने वीडियो पे पहले ही दिखाया, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। मेरे पास बहुत वैरायटीज़ का Money Plant है, इसे पोथोस भी कहा जाता है, जैसे marble queen pothos, golden pothos, ये सब मेरे पास है। आप इजीली एक लीव्स को काट के एरियल नोट समेत अगर पानी में रख दोगे तो कुछ ही दिन में इससे हेल्दी रूट निकल आता है। वो कैसे किया जाता है, कटिंग से कैसे ग्रो किया जाता है, मैंने अपने वीडियो पे दिखाया है। मैं आई बटन पे लिंक लिंक दे दूंगी, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। ये बहुत ही एक खूबसूरत प्लांट है, मेरे मुझे तो Money Plant पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद आता है Jade Plant. Jade Plant एक बहुत खूबसूरत प्लांट है, इसे आप बॉन्साई बना सकते हो। मैंने इसका कोई coffee mug में लगाया है। ये सब का जो सब जब वाटरिंग करने का जो है, इसको आप Soil ड्राई होने के बाद वाटरिंग कर सकते हो। थोड़ा मॉइस्ट इसे पसंद है, पर वीट नहीं पसंद है। ये सब प्लांट का जो सनलाइट है, इसे ब्राइट सनलाइट बहुत ज़्यादा पसंद है। आप इनडायरेक्ट सनलाइट पे इसे रखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट सनलाइट पे भी इसे रख सकते हो। फोर टू फाइव आवर्स का आप सनलाइट इसे दे सकते हो डायरेक्ट सनलाइट। इसको वेल ड्रेनिंग Soil बहुत ज़्यादा पसंद है। आप वेल ड्रेनिंग Soil पे इसे रखोगे तो ये बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है। इसे आप बॉन्साई बना सकते हो। इसका जो लीव्स है बहुत छोटा छोटा है, बहुत क्यूट है देखने पे। ये एक ट्री जैसा दिखता है। इसे आप टेबल टॉप डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। मैंने एक सूप बोल में इसे लगाया है जो मेरे टेबल टॉप को बहुत ही खूबसूरत बना रहे हैं। उसके बाद आता है Rubber Plants. Rubber Plants भी एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। आप आपके घर के डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। ये बहुत बिग साइज़ का होता है, आप कॉर्नर को डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। इसका जो Water Requirement है वो आप हफ्ते में दो बार पानी दोगे तब भी ये ठीक रहेगा। और ये सब प्लांट को ब्राइट लाइट बहुत ज़्यादा पसंद है, आप इनडायरेक्ट सनलाइट पे इसे रख सकते हो। और ये सब प्लांट का जो Soil Requirement है वेल ड्रेनिंग Soil होनी चाहिए। इस सब प्लांट, ये प्लांट का जो लीव्स है वो बहुत हार्डी होता है। इसको आप जो भीगा कपड़ा होता है उससे या वीट नैपकिन से आप क्लीन कर सकते हो। ये सब प्लांट को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो फोटो सेंसिटिविटी का जो प्रोसेस है उसमें रुकावट आ सकता है। इस तरह आप धीरे धीरे क्लीन कर सकते हो। आप देख सकते हो क्लीन करने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। इस तरह धीरे धीरे आप क्लीन कर सकते हो और डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आता है Triangle heart Plant. ये भी एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। इसको ये एक सेकुलेंट टाइप प्लांट है। इसका जो वाटरिंग है, Soil पूरी तरह ड्राई होने के बाद ही आप इसे वाटरिंग कीजिएगा। और इसको जो लाइट है वो ब्राइट लाइट बहुत ज़्यादा पसंद है, पर आप इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हो। इसका जो Soil Requirement है उसे वेल ड्रेनिंग Soil होनी चाहिए। इसको प्रोपगेट करना भी बहुत इजी है। आप इसको एक ब्रांच को काट के अगर पानी में रख Soil में रख दोगे तो वो कुछ दिन बाद रूट निकल आता है। मैंने कैसे प्रोपगेट करती हूँ मैंने वीडियो पे दिखाया है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। उसके बाद आता है Spider Plant. Spider Plant एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। इसको आप इसका जो वाटरिंग है, इसको आप जब Soil थोड़ी ड्राई हो जाए तभी देना पानी। और इनडायरेक्ट सनलाइट पे इसे आप रख सकते हो, ब्राइट लाइट पे रख सकते हो, आप आर्टिफिशियल लाइट का हेल्प भी ले सकते हो। आर्टिफिशियल लाइट पे भी आप इंडोर प्लांट रखोगे तो बहुत अच्छे तरह ग्रो करते हैं। इंडोर प्लांट को आप सुबह में पानी दोगे तो बहुत अच्छा रहता है। इस सब प्लांट को ख़रीदने के वक्त देख लेना चाहिए कि इसका जो लीव्स है वो हेल्दी है क्या नहीं। इस सब प्लांट को लीव्स को चेक करके आपको ख़रीदना चाहिए। रिपोर्टिंग करने के पहले आपको कुछ टाइम देनी चाहिए, थ्री टू फोर डेज़ या वंस वीक देनी चाहिए, उसके बाद ही आपको रिपोर्टिंग करनी चाहिए। और आपको रोटेट करके अगर आप आपका प्लांट को रखोगे तो वो अच्छा ग्रो करेगा। आप thirty to fifty forty five days after आप फर्टिलाइज़ कर सकते हो। आप कोई भी फर्टिलाइज़ दे सकते हो, पर।